मित्रों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एंटीबायोटिक जीके वाली सीरीज में। मात्र एक मिनट में आपको बलवंत सिंह मेहता करवा के जा रहा हूं। लगातार मैं ये नहीं छोड़ रहा हूं, कंटिन्यू एक एक क्रांतिकारी जो भी टॉपिक शुरू हुआ उसे, लेकिन फर्क यह है कि मैं आपको दो दो एक एक मिनट में करके पढ़ा रहा हूं ताकि आप आराम से ऊर्जावान रहे और थके ना। बलवंत सिंह मेहता, मित्रों बलवंत सिंह मेहता और सागरमल गोपा दो व्यक्ति ऐसे थे जिनका जन्म पूरे पूरे 19 में हुआ। मैंने कहा भी था इन सब का बल सागर में डूब गया। बलवंत सिंह मेहता सागर में डूब गया, जीरो जीरो हो गया। तो बलवंत सिंह मेहता और सागरमल गोपा दोनों का जन्म 1900 में हुआ। अठारह सौ निन्यानवे में बात करें, जयनारायण व्यास आपके हीरालाल शास्त्री का जन्म हुआ। देखो अठारह सौ छियानवे मैंने करवाया आप लोगों को, अठारह सौ छियानवे में जो जन्मे, अठारह सौ छियानवे में उनका जन्म हुआ आपके रामनारायण चौधरी का, यही था। इसी प्रकार से 1800 आपके अट्ठानवे बात करें, निन्यानवे के सत्तानवे बात करें, अट्ठानवे बात करें तो माणिकलाल वर्मा, गोकुल भाई भट्ट, और निन्यानवे बात करें तो आपके हीरालाल शास्त्री, जयनारायण व्यास, और 1900 में दो बलवंत सिंह मेहता और सागरमल गोपा। जन्म उदयपुर में हुआ। देखिए आपके वनवासी छात्रावास के लिए बात की, ध्यान रखना कि आप लोगों के आदिवासी संस्था है वे तो आपके पंडित हरिनारायण शर्मा है, और यहाँ पे आपसे बात कर रहा है वनवासी छात्रावास। तो वनवासी छात्रावास की स्थापना हुई उन्नीस सौ तिरालीस में, और स्थापना कहाँ हुई? उदयपुर में। जो हमारे संविधान सभा में जो मेंबर गए थे देशी भारत के रूप में, देशी भारतों के सदस्यों के रूप में राजपूताना प्रदेश से, उन्होंने जब संविधान पर हस्ताक्षर करने की बारी आई तो सबसे पहले जो संविधान पर हस्ताक्षर किया वे किसने किया? बलवंत सिंह मेहता ने। तो मूल संविधान पर हस्ताक्षर करने वाले प्रथम राजस्थानी। एक ध्यान रखना, बलवंत सिंह मेहता एक और है जो आपके पंचायती राज व्यवस्था में पढ़ते हो, बलवंत सिंह मेहता कमेटी, वे गुजरात के मुख्यमंत्री रहे। ये बलवंत सिंह मेहता नहीं है, अपने आप में क्लियर कर ले, वे गुजरात के मुख्यमंत्री रहे, ये बलवंत सिंह मेहता नहीं है, ध्यान रखना। दूसरा, मेवाड़ प्रजा मंडल की स्थापना हुई थी अप्रैल उन्नीस सौ अड़तीस में, तो स्थापना करने वाले माणिक्यलाल वर्मा थे। स्थापना करने वाले कौन थे? माणिक्यलाल वर्मा थे। स्थापना करने वाले माणिक्यलाल वर्मा। लेकिन उसकी जो अध्यक्षता की बात करें तो अध्यक्षता जिसने की वे व्यक्ति कौन था? बलवंत सिंह मेहता। और अध्यक्षता इनकी स्थापना इनके घर हुई, साहित्य कुटीर इनके घर को जाना जाता था बलवंत सिंह मेहता को। तो दो क्वेश्चन पूछेगा, स्थापना करने वाला माणिक्यलाल वर्मा, स्थापना करने वाला माणिक्यलाल वर्मा, किसकी अध्यक्षता में हुई, तो आप उत्तर देंगे बलवंत सिंह मेहता। तो ये बलवंत सिंह मेहता है, वनवासी छात्रावास, अच्छी तरह ध्यान रखना आप लोगों को, उदयपुर के रहने वाले हैं और मूल संविधान पर हस्ताक्षर करने वाले पहले व्यक्ति है राजस्थान के रूप में। अगर बलवंत सिंह मेहता पंचायती राज व्यवस्था पूछे तो ध्यान रखना वे गुजरात के मुख्यमंत्री रहे, गड़बड़ मत कर देना। राम राम साहब, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।